आज की यह वीडियो BA 1st year के 1st semester के छात्रों के लिए महासंग्राम होने वाली है, जिनका सब्जेक्ट अर्थशास्त्र यानी कि Economics है। उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, एक तरीके से रामबाण है, क्योंकि आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन एंड आंसर हम आपको बताने वाले हैं, 70 से 80% प्रश्न आज की इसी वीडियो से आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैंने क्वेश्चन एंड आंसर दोनों शामिल किए हैं और आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और लगभग प्रश्न इसी वीडियो से आने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये BA प्रथम वर्ष देख लीजिए और सेमेस्टर आपका प्रथम यानी कि 1st semester है और अर्थशास्त्र सब्जेक्ट है, देख लीजिए यहाँ पर। और जो प्रश्न पत्र का नाम है वो है, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे, सूक्ष्म अर्थशास्त्र का सिद्धांत यानी कि प्रिंसिपल्स ऑफ माइक्रो Economics, ये है इंग्लिश में प्रश्न पत्र का नाम और हिंदी में सूक्ष्म अर्थशास्त्र का सिद्धांत। तो चलिए क्वेश्चन पे आते हैं। पहला प्रश्न है कि एकाधिकारी कीमत क्या स्पर्धात्मक कीमत से ऊंची होती है? मतलब कि इसमें कीमत से जुड़े, ठीक है, और सीमांत से जुड़े, यानी कुछ मिला के भाई अर्थशास्त्र का पेपर है तो अर्थशास्त्र यानी कि फाइनेंस से जुड़े ही क्वेश्चन होंगे इसमें, ठीक है, व्यापार से जुड़े होंगे। तो ये क्वेश्चन ना आप पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं। देखिए ये अभी रिसेंटली में कई कोई मतलब कि कोई भी पेपर हुआ उसमें आया नहीं है, ठीक है, लेकिन इस बार उम्मीद है आने की। तो चलिए थोड़ा परिचय जान लेते हैं। एक का अधिकारी अपने क्षेत्र में अकेला होता है तथा पूर्ति पर उसका पूर्ण नियंत्रित होता है। मान लीजिए कि कोई ए, आपके शहर में या फिर आपके गांव में कोई एक चीनी की मिल है, ठीक है, तो चीनी की मिल है तो वो क्या करेगी, जितने भी आपके आस पास पड़ोस के गांव होंगे, नगर होंगे, शहर होंगे छोटे छोटे, उनमें वो सप्लाई करती है, ठीक है, ओके। तो वो उसमें क्या करेगा, अधिक लाभ लेगा, ठीक, क्योंकि वो एक ही है मार्केट में, ठीक है, और वो सभी एरियो को कवर करता है, ठीक है। की जिम्मेदारी भी है कि सभी जितने भी एरिया हैं सभी को समय रहते वहाँ का माल पहुँचाना, ठीक है। वही बोला जा रहा है यहाँ पर कि अकेला होता है तथा पूर्ति पर उसका पूर्ण नियंत्रण होता है, या फिर किसी भी चीज़ में एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, जरूरी नहीं किसी में। और ऐसी अवस्था में वह सदैव अपने लाभ को अधिकतम करने हेतु तो हर संभव प्रयत्न करता है। मतलब वो समझता है कि भैया हम ही हैं मार्केट में अकेले इस एरिया में, और हम चाह मतलब कि वो चाहता है कि हम इससे अधिक से अधिक लाभ कमा लें, ठीक है, क्योंकि भाई दूसरा तो है नहीं कंपटीटर वाला, तो हम अधिक से अधिक लाभ कमा लें और संभव प्रयत्न करता मतलब प्रयास करता ही रहता है। अतः यह सोचना उचित है कि एक अधिकारी या फिर एकाधिकारी कीमत अस्पार ठीक है स्पर्धात्मक कीमत से बहुत ऊंची होती है, ठीक है, किससे ऊंची होती है? या उचित है कि एकाधिकारी जो कीमत होती है ये स्पर्धात्मक कीमत से बहुत ऊंची होती है, मतलब कि ज़्यादा होती है, जैसे कि पाँच रुपये के तो वो सात आठ रुपये की हो गई, ओके। यद्यप कुछ परिस्थिति स्थितियों में एकाधिकारी कीमत नीची भी हो सकती है, कोई भी मान लीजिए कंडीशन आ गई, मार्केट डाउन हो गई, कोई भी रीजन हो गया, तो उस वजह से अधिकार जो एकाधिकारी कीमत है वो नीची भी हो सकती है और उसे सामान्य लाभ या हानि भी प्राप्त हो सकता है। मतलब कि बिजनेस व्यापार है तो उसमें मान लीजिए कि कभी ज़्यादा स्टॉक हो गया तो भैया वो सप्लाई नहीं हो पाया तो भाई उसमें लॉस भी हो सकता है। और कभी-कभी होता है कि काम निकल रहा है और मान लीजिए कि फैक्ट्री है, चीनी चीनी बन रही और उधर सप्लाई भी हो रही है, और कभी-कभी स्टॉक में लग जाता, नहीं निकलता है, तो वही ख़राब होने के चांस हो जाते हैं। तो इस प्रकार लिखेंगे एकाधिकारी कीमत या स्पार क्या है, स्पर्धात्मक मतलब कि स्पर्धात्मक कीमत से ऊंची होती है, इसके बारे में परिचय। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न साबित हो सकता है, लेकिन पिछले सालों में आया नहीं, लेकिन ये महत्वपूर्ण ये प्रश्न कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो ध्यान से सुन लीजिए। सीमांत उपयोगिता से आप क्या समझते हैं? ये क्वेश्चन अभी 2023 यानी कि इसी वर्ष 2022 और 23 का सेशन का जो पेपर हुआ था अर्थशास्त्र का, उसमें प्रश्न आया था। अब आप सोच लीजिए कितना महत्वपूर्ण है। सीमांत उपयोगिता उस अतिरिक्त संतुष्ट या अतिरिक्त उपयोगिता को बताती है जो किसी वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई का प्रयोग करने में उपभोक्ता को प्राप्त होती है। ठीक है, ठीक है, प्राप्त होती है। अब पहले आप लोग सोचेंगे भाई सीमांत है क्या, पहले सीमांत के बारे में हम आपको बता देते हैं, फिर सीमांत का मतलब बता देने, फिर आप समझ जाएंगे कि बार, क्योंकि अर्थशास्त्र में सीमांत बार बार आएगा, तो पहले सीमांत के बारे में परिचय जान लीजिए, अदरवाइज बार बार आप मिस्टेकिंग करेंगे। ठीक है, सीमांत का जो अर्थ है, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे। अर्थशास्त्र आप पढ़ ही रहे हैं, तो अर्थशास्त्र में जो सीमांत है इसका अर्थ है किसी चीज का थोड़ा अधिक या थोड़ा कम होना। सीमांत का जो अर्थ है अर्थशास्त्र में, वो कोई भी चीज़ है, कोई भी प्रोडक्ट है, उसमें इसका मतलब है थोड़ा अधिक, मतलब ज़्यादा अधिक नहीं, थोड़ा सा अधिक या फिर थोड़ा सा कम। ठीक है, ये मतलब होता है सीमांत का। और ये जो है यह किसी वस्तु या सेवा के एक अतिरिक्त इकाई के उपभोग या उत्पादन के प्रभावों को संदर्भित करता है, यानी इंडिकेट करता है। मान लीजिए कोई सेवा है, कोई सर्विस कोई दे रहा है, कोई वस्तु बेच रहा है, खरीद रहा है, ठीक, बिजनेस कर रहा है, ठीक है, सेवा के एक, ठीक है, सेवा जो होती है या फिर वस्तु होती है, उस एक अतिरिक्त इकाई, मतलब कि उसके अलावा एक अलग इकाई उपभोग या उत्पादन के प्रभाव जो होते हैं उनको संदर्भित करता है। ठीक है, मिला के कोई सेवा हो, कोई वस्तु हो, उसमें इसका प्रभाव मतलब कि इसी से संबंधित, इसी से इंडिकेट मतलब इसी से समझाया जाता है। ठीक है, वस्तु या सेवा को सीमांत के माध्यम से। ठीक है, और उसके बाद है, ध्यान से सुनेंगे कि ये सीमांत लाभ जो है एक अतिरिक्त इकाई से कुल निजी लाभ में परिवर्तन है। मान लीजिए कोई आपका बिजनेस है, उसमें आपका पूरा लाभ हो गया, ठीक है, तो उसमें क्या हो गया, पूरा लाभ हो गया, कोई आपने बिजनेस शुरू किया, उसमें मान लीजिए आपने सौ रुपये लगाया और आपको दो सौ तीन सौ मिल गए, ठीक है, मतलब कि जितना लगाया उससे कई अधिक मिल गया, ठीक है, तो उसे ही बोला जाएगा एक तरीके से कुल निजी लाभ में परिवर्तन। ठीक है, सीमांत लाभ को कुल निजी लाभ में परिवर्तन। ओके, ठीक, इसका अर्थशास्त्र में मतलब कि अर्थशास्त्र में सीमांत शब्द का उपयोग, प्रयोग अक्सर किया जाता है। तो जितने भी प्रश्न देखेंगे आपको लगभग लगभग सभी में सीमांत जुड़ेगा, इसीलिए बोला जा रहा है कि अर्थशास्त्र में सीमांत शब्द का प्रयोग अक्सर किया ही किया जाता है। तो सीमांत का अर्थ है किसी चीज का थोड़ा कम या फिर थोड़ा अधिक या थोड़ा कम होना, ठीक है, इतना याद रखेंगे बस, थोड़ा अधिक या थोड़ा कम होना बस। और अर्थशास्त्र में एक और शब्द है जो कि आपको बार बार देखने को मिलेगा, तो इसके बारे में भी थोड़ा जानकारी ले लीजिए क्योंकि सिंपल सा शब्द है, उपभोक्ता, यानी जिसको कंज्यूमर भी बोला जाता है, ठीक है। तो उपभोक्ता उस व्यक्ति को कहते हैं, जब उपभोक्ता बार बार शब्द आए तो आप लोग जान जाइए कि उस व्यक्ति को कहा जाता है जो विभिन्न वस्तु जो होती हैं एवं सेवा जो होती हैं या तो उपभोग करता है अथवा उनका उपयोग करता है। मान लीजिए कि कोई व्यक्ति है और कोई वस्तु है, कोई सेवा है, उसका वो उपयोग करता है, उपयोग कर, उपयोग में अपने लाता है या फिर किसी से उपयोग करवाता है, ठीक है, उसको ही हम कहते हैं उपभोक्ता, ठीक है। वस्तुओं में उपभोक्ता वस्तुएँ जैसे गेहूँ, आटा, नमक, चीनी, फल आदि या अस्थायी वस्तुएँ, टेलीविज़न, ठीक है, और मिक्सर, साइकिल इत्यादि, ठीक है। तो उपभोक्ता का मतलब एक तरीके से होता है कंज्यूमर, जो, जो प्रोडक्ट होते हैं गेहूँ, आटा, नमक, चीनी, कोई भी चीज़ हो, उसका वो उपयोग में लाता है और वो दूसरों से भी उपयोग करवाता है, ठीक है। तो वही होता है उपभोक्ता, ठीक है। जो विभिन्न सेवा, जैसे कि हम हैं तो हमने भैया टेलीविज़न, टेलीविज़न खरीदा या फिर एलसीडी खरीदी, ठीक, मोबाइल खरीदा, या फिर हम गए मार्केट से गेहूँ लेकर आए, चीनी लेकर आए, तो ये सब क्या हो गया भाई, हम क्या हो गए, उपभोक्ता हो गए। हमने किसी और को भी खरीदवा दिया, वो भी एक तरीके से कंज्यूमर हो गया, ठीक है। तो ये होता है उपभोक्ता या फिर कंज्यूमर। बाद अगला पॉइंट यहाँ पर बढ़ेंगे, इसकी सिंपल सी परिभाषा जानेंगे कि सीमांत उपयोगिता को निम्न प्रकार से परिभाषित किया जा सकता है। एक वस्तु की किसी मात्रा की सीमांत उपयोगिता कुल उपयोगिता में उस वृद्धि को बताती है जो कि उपयोग में वस्तु की एक एक इकाई की वृद्धि के परिणाम स्वरूप प्राप्त होती है, वही होता है सीमांत उपयोगिता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, तैयार कर लीजिएगा। आप अपने अनुसार भी परिभाषा तैयार कर सकते हैं, मेरे द्वारा बताई समझ में नहीं आया तो इंटरनेट गूगल पे फ्रीज में सर्च कर लेंगे, ठीक है। लेकिन महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है कि सम सीमांत उपयोगिता नियम से आप क्या समझते हैं, इसको भी आपको तैयार कर लेना, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। बाजार मूल्य, ये भी आप सभी के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये आपके लघु उत्तर या फिर दीर्घ उत्तर में ज़्यादातर देखने को मिलेगा, तो इसके बारे में जानते हैं। बाजार मूल्य किसी वस्तु का वह मूल्य है, मान लीजिए कि आप मार्केट जाते हैं तो बहुत सारी वस्तुएं हैं, उसका भी एक निर्धारित रुपये मतलब मूल्य होता है, एक प्राइस होता है कि हाँ भैया ये, ये वाला जो वस्तु है, ये वाला प्रोडक्ट है, ये भाव का है, ये कीमत का है, ठीक है। तो बाजार मूल्य किसी वस्तु का वह मूल्य है जो किसी समय विशेष में बाजार में प्रचलित होता है। बाजार मूल्य को अति अल्पकालीन मूल्य भी कहते हैं क्योंकि इसका संबंध अति अल्पकाल से रहता है। यह मूल्य न केवल दिन प्रतिदिन बदलता है वरन एक ही दिन में कई बार बदलते भी देखा गया है। बाजार मूल्य वह मूल्य है जो अल्पकाल में मांग और पूर्ति में संतुलन स्थापित रखता है। इस मूल्य के प्रचलन काल में पूर्ति की स्थिति लगभग स्थिर रहती है।
और वहीं पर प्रोफेसर एक, ठीक है, स्टिगलर हैं जो कि प्रमुख विद्वान हैं, इन्होंने इसकी परिभाषा दी है कि किसी वस्तु का बाजार मूल्य उसी समय की अवधि के अंतर्गत वस्तु का वह मूल्य है जिस, जिससे वस्तु की पूर्ति स्थिर रहती है। ठीक है, मांग के घटने बढ़ने से बाजार मूल्य घटता बढ़ता रहता है। इस प्रकार बाजार मूल्य निर्धारण में मांग का प्रभाव सक्रिय और पूर्ति का अभाव निष्क्रिय होता है। ठीक है, प्रतिस्पर्धात्मक दशाओं में बाजार मूल्य की प्रवृत्ति सदैव सामान्य मूल्य की ओर जाने की होती है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि बाजार में कोई मान लीजिए वस्तु बिक रही या फिर कोई सामान बिक रहा है, ठीक है, तो वो आ, जो वस्तु है वो सेवा है कोई दे रहा है तो वो घट बढ़ भी सकती है। ठीक है, मान लीजिए कि एग्जाम्पल के रूप में आप टमाटर मार्केट में बाजार में ख़रीदने गए, ठीक है, टमाटर महंगा भी है आप जानते भी, आप मार्केट में ख़रीदने गए, ठीक है, खरीदने के बाद आप बहुत सारे लोगों के पास, भाई बाजार गए तो बहुत सारे लोगों के पास टमाटर होगा, ठीक है, लेकिन आप एक दिन ऐसा हुआ जिस दिन आप गए तो वहाँ पर टमाटर सिर्फ दस ही लोगों के पास था, ठीक है, और जो पब्लिक थी वो हज़ार दो हज़ार की थी, ठीक है, तो इससे आपको उस रेट में परिवर्तन देखने को मिल सकता है। कैसे? जैसे कि मान लीजिए भाई एक हज़ार लोग हैं और है दस ही लोगों के पास टमाटर, तो वो लोग खरीदेंगे तो पता चलेगा वो एक ही पाँच ही सौ लोग हैं उन्हीं तक पहुंचा, और पाँच सौ लोग मतलब कि उनको तक पहुंचा ही नहीं, मतलब कि दस लोग जो लाए थे टमाटर वो पाँच सौ लोगों में ही समाप्त हो गया, बाकी के पाँच सौ जो बचे, ठीक है, तो उसमें तुरंत रेट क्या हो जाएगा, हाई हो जाएगा। और दूसरा जो भाई जो टमाटर बेच रहा है वो तुरंत बाहर से अगर उसके पास पॉसिबल है तो मंगाएगा तो वो और भी महंगा बेचेगा, ठीक है। तो इस तरह, और मान लीजिए मार्केट में बहुत ज़्यादा टमाटर आ गया, बहुत ज़्यादा टमाटर आ गया, मतलब कि सौ दो सौ लोगों के पास हो गया, और जो पब्लिक है वहाँ पर सौ ही दो सौ गई, तो वहाँ पर जो रेट है वो बहुत ही घट जाएगा, क्योंकि भाई सामान ज़्यादा हो गया और लेने वाले कम हैं, ठीक है, तो घटा के लोग बेचेंगे, नहीं बेचेंगे तो उसका बच जाएगा। तो ये होता है चढ़ाव और उतार, जिसको बोला जाता है कि, ठीक है, मूल्य में घटो घटौती और बढ़ो बढ़ोती, ठीक है, जिसको सिंपल भाषा में बोलें घटने बढ़ने का सिस्टम, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसकी परिभाषा। अगला क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है कि अल्पकालीन बाजार में दीर्घकालीन बाजार से आप क्या समझते हैं, ठीक है, ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो बेशक आप इसे पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। पानी अधिक उपयोगी होने पर भी इसका मूल्य हीरे से क्यों कम नहीं है, तो पढ़ लेंगे, इतना महत्वपूर्ण है। एकाधिकार भी कभी कदार क्वेश्चन आता है, आप पूर्ण प्रतियोगिता ये भी आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। ये वाला पिछली बार प्रश्न आया तो इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। ठीक है, समोत्पादक वक्र से आप क्या समझते हैं, ठीक है, ये बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न, इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा, उत्तर आपके समझते हैं, ठीक है, इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा। सम उत्पादक जो वक्र मांग सिद्धांत के तटस्थता वक्र की भांति ही होता है या फिर भांति ही होती है, जिस प्रकार तटस्थता वक्र दो वस्तुओं के उन विभिन्न संयोग को बताता है जिनसे उपभोक्ता यानी कि जो सामान खरीदता है, ठीक है, या सामान का उपयोग करवाता है, उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्राप्त होती है। ठीक उसी प्रकार सम उत्पादक वक्र भी उत्पत्ति के किन्हीं दो साधनों के उन विभिन्न संयोगों को बताता है जिनसे उत्पादन की मांग एक समान मात्रा प्राप्त की जा सकती है। चूँकि सम उत्पाद वक्र पर स्थित विभिन्न बिंदु या साधन संयोग उत्पादन की समान मात्रा को दर्शाते हैं, जिनके कारण उत्पादक उनके चुनाव के प्रति उदासीन रहता है, इसलिए सम उत्पादक वक्रों को उत्पादन तटस्थता वक्र भी कहा जाता है। इस बात को ध्यान रखेंगे। समोत्पादक वक्र को तटस्थता वक्र के नाम से भी संबोधित किया गया है, इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे। सिंपल सा मतलब इसका ये है कि मान लीजिए दो बड़ी कंपनियाँ हैं जो मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग करती हैं, ठीक है, दो बड़ी कंपनियाँ हैं जो मोबाइल बनाती हैं, ठीक है, तो ये इसमें मतलब इसका ये होता है, दो बड़ी कंपनी है जो मोबाइल उत्पादन करती है, मतलब कि एक तरीके से बनाती हैं, ठीक है, तो उन दोनों कंपनियों के जो मोबाइल हैं, ठीक है, जो उन दोनों कंपनियों के मोबाइल हैं वो प्रतिदिन, ठीक है, दस मोबाइल बनाते हैं, ठीक है, ठीक है, और सेम दूसरी कंपनी भी दस मोबाइल बनाती है। तो इसी प्रोसेस को हम कहेंगे समोत्पाद वक्र का प्रोसेस या फिर समोत्पादक वक्र, ठीक है। ये एकदम सिंपल सी परिभाषा है, क्योंकि यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि दो विभिन्न मतलब कि दो चीज़ें जो बड़े एक ही संयोग से, ठीक है, विभिन्न संयोगों को बताता, मतलब एक तरीके से ज्वाइन, ठीक है, संयोग को बताता है जो आ, बराबर उत्पादन करती हैं या फिर बराबर मात्रा में उत्पादन को दर्शाती हैं, ठीक है। तो फिर तरह दो मोबाइल कंपनियां हैं, एक मान लीजिए सैमसंग है, एक मान लीजिए वीवो है, ठीक है, और दोनों प्रतिदिन दस दस मोबाइल बनाती हैं, ठीक है। ये सिंपल सी परिभाषा हो गई और बहुत ही पूरे क्वेश्चन का एंड यहीं पर हो गया, ठीक है। सम उत्पादक वक्रों की मान्यताएं, ये पढ़ लेंगे, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। कभी कदार आता हमेशा नहीं। उपभोक्ता की बचत, ये जरूर तैयार कर लीजिएगा, हाई लेवल का प्रश्न है, बहुत ही टॉप लेवल की परीक्षा में अक्सर आता है। उत्पादन, ये हंड्रेड परसेंट परीक्षा में पिछली बार आया था, तो इसके बारे में थोड़ा जानते हैं क्योंकि भाई पिछले साल आया था प्रश्न, इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा। और अलग अलग जो हमारे विद्वान उनके अनुसार अलग अलग परिभाषा भी है जो कि नीचे दी गई है। तो पहले समझते हैं ऊपर की परिभाषा। उत्पादन का तात्पर्य यानी उत्पादन का मतलब होता है सामान्य रूप से किसी वस्तु के निर्माण से होता है। मान लीजिए उत्पादन का मतलब ये हो, मान लीजिए कि कोई कंपनी है, कोई फैक्ट्री है या फिर कोई संस्था है, ठीक है, या फिर कोई कुछ भी है, ठीक है, वो उत्पादन कर रही है, मतलब कोई वस्तु का निर्माण कर रही है, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मैंने बताया कि जैसे कि कोई मान लीजिए कि ई एल सी डी की कंपनी है, ठीक है, या फिर कोई कंपनी जो टेलीविज़न एल सी डी बनाती है, ठीक है, तो बनाती है तो भाई उसका क्या मतलब हुआ, उत्पादन का मतलब ये हो रहा है कि वो वस्तु निर्माण कर रहा है, ठीक है, उत्पादन हो रहा है, ठीक है। का उत्पादन का मतलब होता है किसी चीज़ का निर्माण होना, ठीक है, वो चाहे जो भी चीज़ हो, ओके।
और किंतु अर्थशास्त्र की दृष्टि से उत्पादन का अर्थ किसी स्वरूप के बदलते हुए वस्तु में उपयोगिता सृजन करने से होता है, मतलब कि जब कोई इंसान उसको उपयोग करता है उसके सृजन से होता है, ठीक है। मतलब कि लाभ और हानि दोनों होनी चाहिए, मतलब कि भाई कंपनी बनाकर खड़ी कर दे और कोई ले ही ना उसको तो क्या फ़ायदा। तो इसीलिए बताया जा रहा है कि वो निर्माण तो करती है, वहाँ तक तो पॉसिबल है ही, साथ साथ में अर्थशास्त्र में इसका मतलब ये भी है कि साथ साथ में उसका लोग उपयोग भी करें, उपयोगिता सृजन करने से भी होता है, मतलब जब उसे लोग खरीदेंगे, ठीक है। तो इस अर्थ को कुछ अर्थशास्त्री सही मानते हैं और इन अर्थशास्त्रियों का मत ये है कि वह क्रिया जो किसी वस्तु की उपयोगिता में वृद्धि कर दे लेकिन उसका विनिमय, ठीक है, विनिमय मूल्य ना हो, उत्पादन क्रिया नहीं होती हो। विभिन्न अर्थशास्त्रियों ने उत्पादन को निम्नलिखित प्रकार से परिभाषित किया गया है। बाकी आप यहाँ पर देख सकते हैं, मेरे अनुसार बस आप इतना ही लिख देंगे तब भी आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है, ओके। उत्पादन फलन, ये भी पिछली बार क्वेश्चन आया था, इसको भी आप लोग ध्यान दे दीजिए, ठीक है, बहुत ही हाई हाई लेवल का क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मूल्य नियंत्रण, ये भी क्वेश्चन पिछली बार आया था 2000, ठीक है, 22 और 23 के सेशन में, इसको भी तैयार कर लीजिएगा, ओके। तटस्थता, ये भी हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आया था, ठीक है। मैं आपको क्वेश्चन पेपर भी दे दूंगा, ठीक है, पिछले साल का, आप लोग खुद ही देख लीजिएगा क्वेश्चन आया था कि नहीं आया। आया साल का, पिछले साल का प्रीवियस ईयर का मैं मॉडल पेपर भी लगाऊंगा इस पीडीएफ के साथ और आप देख लेंगे खुद ही, ठीक है। तो तटस्थता वक्र वह वक्र है जिसका प्रत्येक बिंदु दो वस्तुओं के एक ऐसे संयोग को बताता है जिससे किसी उपभोक्ता या फिर कोई कंज्यूमर को समान संतुष्टि प्राप्त होती है, अर्थात वह तटस्थता रहता है, यानी कि तटस्थ रहता है। यही कारण है कि तटस्थता वक्र को सम संतुष्टि वर्क भी, वक्र भी कहा जाता है। तो मैंने ऊपर अभी एग्जाम्पल भी दिया था आप सभी को, ठीक है, तटस्थता से संबंधित, ठीक है, लेकिन वहाँ पर दूसरा क्वेश्चन था, लेकिन उसी से सिमिलर ये भी क्वेश्चन है। तो मैंने आपको बताया था दो बड़ी कंपनियां हैं, ठीक है, एक मान लीजिए कि सैमसंग है और एक लावा है, दोनों प्रतिदिन दस मोबाइल बनाती हैं, ठीक है, कितने मोबाइल बनाती हैं, दस, दस मोबाइल बनाती हैं, ठीक है, और दस मोबाइल वो बेचती हैं, ठीक है। बेचने के बाद भाई कोई इंसान खरीदेगा, कोई कंज्यूमर या फिर कोई भी कस्टमर खरीदेगा, ठीक है, तो खरीदने के बाद उसको समान संतुष्टि मिले। समान का मतलब ये हो कि जो ये आपकी सैमसंग कंपनी है और ये जो लावा कंपनी है, ठीक है, तो मान लीजिए एक एक मोबाइल एक कस्टमर जो है, एक कस्टमर ले लीजिए जो दोनों कंपनियों से एक मोबाइल लेता है, मतलब एक इस कंपनी से सैमसंग से, एक लावा से, ओ वीवो से, कोई भी कंपनी हो, ठीक है, दोनों कंपनियों से मोबाइल लेता है और उसके बाद उसको चलाता है, उसके बाद उसको वो चीज़ क्या समझ में आएगी, मतलब उसको ये चाहिए जान, उसको ये चाहिए, ये जानकारी मिले कि हाँ भैया सैमसंग में भी सारी फैसिलिटी उपलब्ध है और जो आपका वीवो मोबाइल है इसमें भी सारी सुविधाएं उपलब्ध है, मतलब कि इस कंपनी से भी पूरी तरह संतुष्ट हो और वीवो मोबाइल से भी पूरी तरह संतुष्ट हो, सैमसंग से भी पूरी तरह संतुष्ट हो, ठीक है। तो उस प्रोसेस, प्रोसेस को या फिर उस क्रिया को हम आ, सम संतुष्ट वक्र या फिर तटस्थता वक्र कहेंगे, ठीक है।
ओके, समझ में आ गया? यानी कि कोई भी इंसान है वो दो कंपनियाँ हैं, वो अलग अलग उत्पादन करती है एग्जाम्पल के लिए, ठीक है, और वो दोनों बराबर उत्पादन करती है और साथ साथ में वो एक ही कस्टमर मान लीजिए कोई, वो दोनों कंपनियों से खरीदे मोबाइल या फिर टेलीविज़न को भी, और उनको दोनों मोबाइलों में बराबर उनको समझ में आए कि हाँ भाई दोनों मोबाइल अच्छे हैं, ठीक है। उसके बाद उसको संतुष्ट हो जाए कि हाँ ठीक है, उसके बाद उस प्रोसेस को हम कहेंगे, ठीक है, क्या तटस्थता वक्र या फिर संतुष्ट वक्र। ये हाई लेवल का क्वेश्चन आएगा ही आएगा। और मांग के नियम की मान्यताएँ बताइए। तो मांग के नियम की बहुत सारी यहाँ पर मान्यताएँ हैं। पहली है उपभोक्ताओं की आय यथा स्थिर रहनी चाहिए, उपभोक्ताओं की रुचि व स्वभाव में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए, यानी कि जो कंज्यूमर है जो किसी को वस्तु दिलाता है, और अन्य वस्तुओं के मूल्य में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए, ठीक है। किसी नई अवस्थानापन्न वस्तु का उपभोक्ता को पता नहीं लगना चाहिए। तो ये होती है मांग के नियम की कुछ मान्यताएँ जो कि आप पढ़ लेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांग की रेखा से आप क्या समझते हैं? कभी कदार आता है, ये जरूर पढ़ लीजिएगा। मांग नियम की व्याख्या ये पिछली बार भी आया था, ये हाई लेवल के क्वेश्चंस को जरूर तैयार करके जाइएगा, ठीक है। तो मांग की परिभाषा से स्पष्ट है कि मांग एवं मूल्य में बड़ा ही घनिष्ठ संबंध है। जो मांग है यानी कि जो डिमांड है और जो प्राइस है यानी कि मूल्य है, उसमें बड़ा ही घनिष्ठता है, मतलब संबंध है। मांग व मूल्य के इस परस्पर संबंध को मांग के नियम लॉ ऑफ डिमांड द्वारा व्यक्त किया जाता है कि मांग का नियम यह बताता है कि ऊँची कीमतों पर मांग कम तथा कम कीमतों पर मांग अधिक होती है। मतलब कि जब कोई चीज़ मान लीजिए कि जब एग्जाम्पल के फिर से मैं आपको एग्जाम्पल ले, जब मान लीजिए कि सब्जी का ही उदाहरण ले रहे हैं, आलू, ठीक है, आलू जब दस रुपये किलो होता है तो लोग क्या करते हैं कि भैया हमको दस किलो दे दीजिए, ठीक है, दस रुपये में होगा रेट, रेट जब दस का होगा तो वो कहेंगे भैया दस किलो में दे दीजिए। लेकिन वही जब थोड़ा महँगा हो जाएगा, ठीक है, जब वही चीज़ जब महँगी हो जाएगी आलू मान लीजिए, तो आप मतलब कि इंसान क्या करता है उस चीज़ को दस की जगह वो क्या कर देगा, उसका रेट भी महँगा हो जाएगा, मान लीजिए बीस में हो गया रेट, ठीक है, तो बीस में वो क्या करेगा भैया, वो कहेगा पाँच ही दो, ठीक है। तो यानी कि जब सस्ता रहेगा दस, जब रेट उसका दस का रहेगा आलू का मान लीजिए, तो इंसान दस किलो लेता है, लेकिन जब रेट बीस का हो जाएगा तो पाँच किलो लेगा, यानी कि जब रेट हाई रहेगा तो वो कम कीमत लगेगी, ठीक है, ठीक है, जब रेट हाई लगेगा, ठीक है, मान लीजिए कि रेट ज़्यादा है तो इंसान कम लेगा, ठीक है, और जब मान लीजिए कि रेट सस्ता हो गया तो वो ज़्यादा लेगा। तो वही बताया जा रहा है कि ऊँची कीमत पर कीमतों की मांग कम होती है और कम कीमत पर अधिक मांग होती है। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि सोना चांदी लोग खरीदते, जब सस्ता हो जाता है तो लोग कहते हैं कि चलो भाई ले लेते हैं ज़्यादा, लेकिन जब वो महँगा हो जाता है तो कहते हैं नहीं थोड़ा ही ले लो बस, ठीक है। तो इस प्रकार मूल्य एवं मांग में विपरीत संबंध है। अन्य शब्दों में यह नियम बताता है कि यदि अन्य बातें समान रहें तो अधिक मूल्य पर किसी वस्तु विशेष की कम मात्रा खरीदी जाएगी और कम मूल्य पर किसी अधिक चीज़ की मात्रा जो खरीदी जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसकी परिभाषा, ठीक है। अवसर लागत, लागत से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, जरूरी नहीं कि यही आए, लेकिन ध्यान रखेंगे। मांग से जुड़ा तो हर क्वेश्चन आप तैयार कर लीजिएगा। मांग की आय लोच क्या है, ठीक है, ये दोनों सिमिलर हैं तो इनको जरूर तैयार कर लेंगे, ठीक है। प्रतिनिधि फर्म ये इग्नोर कर देंगे। सूक्ष्म अर्थव्यवस्था, क्योंकि ये आपके प्रश्न पत्र का ही नाम है तो ये जरूर पढ़ लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा। सूक्ष्म अर्थव्यवस्था में हम अर्थशास्त्र का समग्र अध्ययन न करके अर्थव्यवस्था के विशिष्ट आर्थिक इकाइयों अथवा व्यक्तिगत इकाइयों का अध्ययन करते हैं, जिसके अंतर्गत एक उद्योग, वस्तु, एक फर्म, उपभोक्ता का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। यानी कि जो सूक्ष्म अर्थव्यवस्था है इसका नाम माइक्रो Economics है, तो इसमें सिर्फ सिर्फ अर्थशास्त्र की बेसिक जो इकाइयाँ होती हैं या फिर बेसिक अध्ययन है वही किया जाता है, ठीक है। वो व्यक्तिगत और आर्थिक इकाइयों का अध्ययन किया जाता है, जैसे कि कोई छोटा बिजनेस हो गया, कोई वस्तु हो गई छोटी मोटी, कोई छोटा फर्म हो गया, जो कंज्यूमर होते हैं जो किसी चीज, किसी ए, सामान को किसी को दिलवाते हैं, ठीक है, तो इन सब का अध्ययन किया जाता है, ठीक है, बेसिक चीज़ों का, ओके। सूक्ष्म अर्थशास्त्र व्यवस्था में आर्थिक प्रणाली आप इग्नोर कर सकते हैं, ये वाला जरूर पढ़ लीजिएगा। मांग को प्रभावित करने वाले तत्व बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, तो मांग को प्रभावित करने वाले बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, जिनका नाम है जनसंख्या का आकार एवं रचना, आय का वितरण, वस्तु की अपनी कीमत, संबंधित वस्तुओं की कीमत, उपभोक्ता की आय, कीमत परिवर्तन की संभावनाएं, ठीक है। ये प्रमुख मांग को प्रभावित करने वाले एलिमेंट्स यानी तत्व जो कि आपको तैयार कर लेना कम से कम पाँच से छः, ठीक है। अगला है प्रतिफल के नियम। प्रतिफल के नियम कभी कदार आता है, इसको आप इग्नोर भी कर सकते हैं। अर्थशास्त्र के क्षेत्र से आप क्या समझते हैं, ये भी कभी कदार आता है, आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं बेशक, ठीक है। अर्थव्यवस्था पे देखिए ये भी क्वेश्चन आपके वही सेम है, ठीक है, अलग नहीं है, सेम क्वेश्चन है, ठीक है, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। साम्य से आप क्या समझते हैं, ये भी कभी कदार आने वाला क्वेश्चन हमेशा नहीं आता, आप इग्नोर कर दीजिए। लेकिन अगला क्वेश्चन जो प्रस्तुत होने जा रहा है यह हाई लेवल के परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, इस बार भी आने की पूरी उम्मीद है। कीमत प्रभाव से आप क्या समझते हैं, ठीक है, कीमत प्रभाव बहुत ही हाई लेवल क्वेश्चन पिछले साल आया भी था, ठीक है, तो इसका उत्तर जान लेते हैं। किसी वस्तु की कीमत में परिवर्तन होने पर, ठीक है, जबकि दूसरी वस्तु की कीमत और आय स्तर स्थिर रहते हैं, उपभोक्ता की मांग में जो परिवर्तन होता है उसे कीमत प्रभाव कहते हैं, ठीक है। बहुत ही हाई लेवल क्वेश्चन है, प्रश्न आएगा। अभाव लगान, ये भी 2022 और 23 के सेशन में परीक्षा में प्रश्न आया था, इसको 100% तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। टाइम नहीं इसलिए ज़्यादा हम आपको समझा नहीं पाएंगे, बस आप तैयार कर लेंगे, ठीक है, आप अपने अनुसार। ये क्वेश्चन इग्नोर कर दीजिएगा। पूंजीवाद, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको तैयार कर लीजिएगा। पूंजीवाद ये क्वेश्चन आ सकता है परीक्षा में, ठीक है, इसको तैयार कर लीजिएगा। कीमत विभेद, ये भी क्वेश्चन पिछले साल शायद ये नहीं आया था, लेकिन आ सकता है क्योंकि कभी आता कभी नहीं आता। सीमांत प्रतिस्थान दर, ये हाई लेवल का क्वेश्चन, इसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। सीमांत प्रतिस्थापन दर क्या है, ठीक है, सीमांत प्रतिस्थापन दर बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है।
और प्रतिस्थापन की सीमांत दर, ये दोनों को दोनों महत्वपूर्ण है, लेकिन एक कोई तैयार कर लेंगे तब भी आपको एग्जाम में हेल्प मिल जाएगी। तो इसमें करीब करीब चालीस से अधिक क्वेश्चन दिए गए हैं, जो जो महत्वपूर्ण थे, जो जो पिछले साल पूछे गए थे और जो जो आपकी परीक्षा में इस बार आ सकते हैं, उनके बारे में मैंने आपको बता दिया कि ये जरूर तैयार कर लीजिएगा। बाकी आपके पास ज़्यादा समय है, आपकी परीक्षा भी थोड़ा लेट में है, तो इन सभी प्रश्नों का उत्तर तैयार कर सकते हैं, काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी। और ये पूरी की पूरी पीडीएफ हम आपको व्हाट्सएप पे प्रोवाइड कराएंगे और पिछले साल का एक मॉडल पेपर हम आपको वो भी देंगे, लेकिन जो लोग हमें व्हाट्सएप पे मैसेज करेंगे, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जय हिंद।